नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित आप सबका स्वागत करता हूँ birds care and info YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने Baby Parrot ko kya khilaye। Baby Parrot लाने से पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि घर लाने के बाद Baby Parrot ko kya खिलाना चाहिए और सबसे मेन, Baby Parrot को खिलाने का सही तरीका क्या है, क्योंकि आपको पता ही होगा कि तोते के बच्चे को उसके तीन महीने की उम्र तक हैंड फीड कराना होता है, मतलब आपको अपने हाथों से खिलाना पड़ेगा। इसलिए ये जानना भी बहुत ज़रूरी है कि Baby Parrot को खिलाने का सही तरीका क्या है। जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लें ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, आप लोग एक्साइटमेंट में Baby Parrot अपने घर ले तो आते हैं, बट आप में से ज़्यादातर लोगों को ये बिल्कुल भी नहीं पता होता है कि तोते के बच्चे को क्या और कैसे खिलाना है, और यही आपकी सबसे बड़ी मिस्टेक है। कुछ लोग अपने Baby Parrot को दूध पिलाते हैं तो कुछ लोग अपने Baby Parrot को सत्तू या सेरेलैक फीड कराते हैं। सत्तू एक हद तक ठीक भी है, पर दूध अगर आप अपने Baby Parrot को दे रहे हो तो वो ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं करेगा, क्योंकि मिल्क में लैक्टोज होता है और लैक्टोज को डाइजेस्ट करने के लिए जिस एंजाइम्स की ज़रूरत होती है वो बर्ड्स या पैरट में नहीं होती है, जिस वजह से लैक्टोज बर्ड्स पैरट के डाइजेस्टिव सिस्टम पर अनफंक्शनली वर्क करता है, जिससे उनको लूज मोशन, इनडाइजेशन, डायरिया जैसे प्रॉब्लम होती है। बड़े पैरट को आप टाइम रहते ट्रीटमेंट कर सकते हैं, पर Baby Parrot बहुत नाजुक होते हैं, वो इन बीमारी को झेल नहीं पाते और मर जाते हैं। इसलिए हमें अपने Baby Parrot को या फिर किसी भी बर्ड को मिल्क बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए। इसके अलावा कुछ लोग अपने Baby Parrot ko Cerelac भी फीड कराते हैं। इस टॉपिक पर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप इस वीडियो को भी ज़रूर से देख लेना। अब बात आती है कि Baby Parrot के लिए सही फूड क्या है। जैसे कि मैं अपने Baby Parrot को Nutribird A21 hand feeding formula feed कराता हूँ। ये बहुत अच्छा है Baby Parrot के ग्रोथ के लिए, साथ ही ये ईजी टू डाइजेस्ट भी है। Baby Parrot इसे आसानी से डाइजेस्ट कर लेते हैं। न्यूट्रीबर्ड का A19 Handfeeding Formula भी आता है, बट ये बड़े पैरोट्स के लिए है, लाइक अमेजोन, मकाओ, काकाटूज, क्योंकि ए नाइनटीन में प्रोटीन फैट ज़्यादा होता है। अगर आपके पास मीडियम साइज़ के पैरोट है like ringneck, Alexander, cockatiel, love birds, conures, इनके लिए A twenty one hand feeding formula perfect है। न्यूट्रीबर्ड के हैंड फीडिंग फार्मूला थोड़े महंगे होते हैं, अगर आप इसे अफोर्ड नहीं कर सकते तो Petslife handfeeding formula भी अपने Baby Parrot को फीड करा सकते हैं। मेरा ये अलेक्जेंडर जब छोटा था तो उसे मैंने पेट्स लाइफ का ही हैंड फीडिंग फार्मूला फीड कराया है। बट हम सिर्फ हैंड फीडिंग फार्मूला पर ही डिपेंड नहीं रह सकते। दिन में एक बार अपने Baby Parrot को सॉक्ड काले चने को मैश्ड करके भी खिलाना है। काला चना उसके हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है।
इमरजेंसी में हम अपने Baby Parrot ko kya feed करा सकते हैं, जैसे कि आपके पास Handfeeding Formula ख़त्म हो गया हो या फिर आप Baby Parrot ले आए हैं और आपके पास Handfeeding Formula नहीं है, तो ऐसे में आप अपने Baby Parrot ko kya feed करा सकते हैं। ऐसे सिचुएशन में एक सॉक्ड काले चने को पेस्ट बनाकर फीड करा सकते हैं या फिर सिंपली सॉक्ड काले चने को बॉईल करके मैश्ड करके अपने फिंगर से थोड़ा-थोड़ा करके फीड कराइए। अभी सबसे मेन पॉइंट आता है कि Baby Parrot ko Handfeeding Formula feed कैसे कराना है। आप सिरिंज की मदद से अपने Baby Parrot को फीड करा सकते हैं, बट इसके लिए एक्सपीरियंस की ज़रूरत है। अगर आप फर्स्ट टाइम Baby Parrot पाल रहे हैं तो Baby Parrot को फीड कराने के लिए एक स्पून आता है जो कि अमेज़ोन पर अवेलेबल है। इससे Baby Parrot को फीड कराना बहुत ईजी है। और आप वीडियो में देख ही रहे हैं कि कैसे मैं अपने Baby Parrot को स्पून की मदद से फीड करा रहा हूं, तो इसी तरह आपको भी अपने Baby Parrot को फीड कराना है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि Baby Parrot ko kya और कैसे फीड कराना चाहिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो। तो आज के वीडियो को हम यहीं पे बाइंड अप करते हैं।